शीला दीक्षित की बिजली कंपनियों से साठगांठ है जी, शीला दीक्षित की तेल कंपनियों के साथ साठगांठ है। कॉमनवेल्थ गेम्स के दौरान शीला दीक्षित ने क्या घोटाला? ये सब आरोप हैं उस व्यक्ति के जिसने दिल्ली की पूर्व मुख्यमंत्री शीला दीक्षित को करप्ट बताकर अपनी सियासी जमीन तैयार की और आज देश के मुख्यमंत्री के पद पर पहुंच गए। देश के मुख्यमंत्री इसलिए क्योंकि वह स्वयं को इसी पद पर बैठा हुआ पाते हैं। अब तक आप समझ ही गए होंगे कि हम बात कर रहे हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की। नमस्कार, मैं शोभित चंदोला। हमने इस वीडियो की शुरुआत शीला दीक्षित से इसलिए की है क्योंकि घर के रेनोवेशन पर खर्च के मामले में अरविंद केजरीवाल उनसे कई गुना आगे निकल चुके हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि 15 वर्ष मुख्यमंत्री रही शीला दीक्षित के दिल्ली स्थित मोतीलाल मार्ग वाले घर में कुल 16 लाख रुपए खर्च आया था और केजरीवाल के शीश महल पर आए खर्चे को तो सभी जान गए होंगे, 45 करोड़ रुपए और 1 करोड़ के तो सिर्फ पर्दे ही हैं। अब बताइए, शीला दीक्षित ज़्यादा करप्ट थी या अरविंद केजरीवाल? लेकिन रुकिए, अब ये 45 करोड़ की रकम बढ़ने वाली है। जी हाँ, अब उन्हीं शीला दीक्षित की कांग्रेस पार्टी ने अरविंद केजरीवाल पर बड़ा आरोप लगाया है। कांग्रेस का मानना है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल के शीश महल पर खर्च की गई राशि 171 करोड़ रुपए है, ना कि 45 करोड़ रुपए। लेकिन 171 करोड़ कैसे? इसका हिसाब कांग्रेस ने कुछ यूं बताया। केजरीवाल के आधिकारिक आवास, जिसका पता है flag staff road civil lines, इसके बगल में 4 आवासीय परिसर हैं जिनमें कुल मिलाकर 22 अधिकारियों के फ्लैट हैं। उन 22 में से 15 को या तो खाली करा लिया गया या ध्वस्त करा दिया गया। अब बचे 7 अधिकारी, इनको निर्देश दिया गया कि उन्हें फ्लैट फिर से आवंटित नहीं किया जाएगा। अब इन अधिकारियों को कहीं तो घर दिया होगा ना जी। कांग्रेस का कहना है कि इन फ्लैट की भरपाई के लिए केजरीवाल सरकार ने कॉमनवेल्थ गेम्स विलेज में 126 करोड़ रुपए के 21 फ्लैट खरीदे हैं। बात तो कुछ सही सी नजर आती है कि अगर केजरीवाल अपने नए घर के लिए वहां रहने वाले को किसी और जगह घर दे रहे हैं तो उनकी कीमत क्यों ना जोड़ी जाए। इसलिए इन नए फ्लैट्स की कीमत मिलाकर हुए कुल 171 करोड़। 171 करोड़ एक, 171 करोड़ दो, 171 करोड़ तीन, ये घर मिलता है आम आदमी अरविंद केजरीवाल को। वैसे क्या आप जानते हैं कि अरविंद केजरीवाल जी को एक बीमारी है, अपनी ही कई बात भूलने की। मुझे पता था आप लोगों को मेरी बात पर विश्वास नहीं होगा, तो चलते हैं थोड़ा सा फ्लैशबैक में। साल 2016 दिल्ली में चिकनगुनिया से कोहराम मचा हुआ था, लोगों की जानें जा रही थी। ऐसे में पत्रकार ने चिकनगुनिया से हो रही मौतों पर cm kejriwal से सवाल किया, तो सोचिए क्या जवाब रहा होगा। केजरीवाल जी कहते हैं कि सीएम और दिल्ली सरकार के मंत्रियों के पास इस वक्त कोई पावर नहीं है, इतना भी नहीं है कि एक पेन खरीद सकें। एलजी और पीएम के पास ही सारी शक्ति है, दिल्ली के लिए उन्हीं से सवाल पूछिए। बताइए, इतनी पावर भी नहीं है कि एक पेन तक खरीद सकें।
शायद केजरीवाल जी बताना चाहते थे कि सिर्फ पेन ही खरीदने की पावर नहीं है, बाकी तो कुछ भी खरीद सकते हैं। घर के लिए 45 करोड़ का रेनोवेशन, 1 करोड़ के पर्दे, 3 करोड़ के वियतनामी मार्बल और 4 लाख का एक कमोड और जाने क्या क्या, जिसे देखने के लिए एक असली आम आदमी का तो शायद जीवन ही खप जाए। ऐसा लगता है कि 2016 के बाद केजरीवाल के जीवन में उनके मंत्री सत्येंद्र जैन और मनीष सिसोदिया जामवंत बनकर आए और केजरीवाल को भ्रष्टाचार करने की उनकी शक्तियां याद दिलाकर चले गए। कैसी लगी आपको हमारी आज की ये वीडियो, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल The Pamphlet को।